अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Ahsan Danish है। Welcome करता हूँ आपको canva के कंप्लीट डिज़ाइनिंग कोर्स के अंदर। ये कोर्स बेसिकली उन लोगों के लिए डिज़ाइन किया गया है जो जिनके पास कोई स्किल नहीं है और वो क्विकली एक स्किल सीखना चाह रहे हैं, तो ये उनके लिए परफेक्ट स्किल है जिसको यूज़ करते हुए वो डिफरेंट मार्केट प्लेसेस पे सर्विसेज भी दे सकते हैं। आए इस पूरे कोर्स की आउटलाइंस देखते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे देखें, मैं हमारे पास सबसे पहले ऑब्वियसली बात है, इंट्रोडक्शन मैं आपको दे चुका हूँ। कोई भी शख्स इसको ज्वाइन कर सकता है जो कि बिल्कुल बेसिक से है और वो एक स्किल सीखना चाह रहा है। अगर उसको कुछ भी नहीं पता डिज़ाइनिंग या डिफरेंट टूल्स के अबाउट, तो ये कोर्स उसके लिए परफेक्ट है। बिगनर से लेके एडवांस तक कोई भी बंदा इसको ज्वाइन कर सकता है। उसके बाद हम सबसे पहले canva के ऊपर साइन अप करके मैं आपको दिखाऊंगा बिल्कुल लाइव प्रैक्टिकल। उसके बाद canva Pro और canva फ्री के अबाउट मैं आपको बिल्कुल डिटेल के अंदर गाइड करूंगा। फिर मैं आपको एक एक चीज़ के about complete dashboard overview दूंगा canva के अबाउट के, उसके अंदर जो जो ऑप्शंस हमें नज़र आते हैं, जो जो चीज़ें हैं, उन सब के अबाउट मैं आपको डिटेल के अंदर गाइड करूँगा। उसके बाद हम कुछ प्रोजेक्ट्स करेंगे, उनके अंदर हम डिफरेंट काम करेंगे। थंबनेल बना लिया, कोट्स वाले जो है बैनर्स बना लिया, उसके अलावा सीवी हम किस तरह से बनाएंगे, लोगो किस तरह से बनाएंगे, इंस्टाग्राम यूट्यूब के लिए थंबनेल्स, उसके अलावा यूट्यूब का चैनल आर्ट, इसके साथ साथ क्यू आर कोड किस तरह से डिज़ाइन करेंगे, वेबसाइट किस तरह से बनाएंगे canva के अंदर, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। और इवन हम वीडियो भी डिज़ाइन करेंगे एक canva के अंदर, राइट। और इसके बाद एंड के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस स्किल को यूज़ करते हुए अब मार्केट प्लेस के अंदर आप किस तरह से जाके पैसे कमा सकते हैं और क्या क्या इस स्किल से आप कर सकते हैं। तो I hope आपको कोर्स आउटलाइन पसंद आई होंगी। इंशाल्लाह मैं इस पूरे कोर्स को बहुत ही डिटेल के अंदर करने वाला हूँ, आपको ए टू जी canva के अबाउट पता चल जाएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अगर अभी तक आपने इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप तक टाइम से पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था इस कोर्स का। आज के इस लेक्चर में मैं आपको लाइव साइन अप करके दिखाऊंगा canva के ऊपर। तो चलें चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं कि ये सारा काम हम किस तरह से करेंगे।
तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे हमें जस्ट सिंपल टाइप करना है canva एंड सिंपल इस पहले लिंक के ऊपर हमें क्लिक कर देना है जो कि है canva डॉट कॉम। उसके बाद सिंपल इन सारी चीज़ों को इग्नोर करके आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं और साइन अप के लिए यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं। सिंपल आप यहाँ पे क्लिक करें और आपके सामने इस तरह से एक पॉपअप नज़र आएगा। तो आप यहाँ से डायरेक्टली जीमेल के साथ भी साइन इन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हैं, sign in with your email. तो सिंपल आपने इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे अपना जो है ईमेल इनपुट करना है और इसके बाद इसको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे अपना नेम लिखना है आपने और यहाँ पे आपने अपना पासवर्ड टाइप करना है, राइट। और उसके बाद सिंपल क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है।
और यहाँ पे एक वेरिफिकेशन आई है हमारे पास, इसको हम इस तरह से वेरीफाई कर लेंगे। और एक कोड हमारे ईमेल पे गया है जो कि हम यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे देखें ये कोड आ चुका है। सिंपल हम इस कोड को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करके इसको वेरीफाई कर देंगे। ओके, यहाँ पे हमारा जो कंप्लीट अकाउंट है वो साइन अप हो चुका है। इसको मैं लेटर कर दूंगा सिंपल, और इन सबको मैं यहाँ पे हमारे पास कंप्लीट अकाउंट जो है वो क्रिएट हो चुका है, राइट। तो अब इस तरह से कुछ इंटरफेस हमारे सामने नज़र आएगा। तो इसको हम, ये जो इंटरफेस आपके सामने नज़र आ रहा है, यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस हैं हमारे पास, यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस हैं। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इस पूरे ओवरव्यू के डैशबोर्ड को कंप्लीट डिटेल के साथ इसका ओवरव्यू देखेंगे। तो I hope आपको समझ आई होगी। कोई भी क्वेश्चन है किसी भी तरह का तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। I hope आपको सारी बातें समझ आ चुकी होंगी, पूरा प्रोसेस। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली पहुंचती रहें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम जो canva का बेसिक डैशबोर्ड ओवरव्यू है उसके अबाउट बात करेंगे और मैं आपको एक जनरल सा ओवरव्यू दूंगा canva का, राइट, canva के डैशबोर्ड का। तो चले चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर।
तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे देखें हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं टॉप के ऊपर और लेफ़्ट साइड पे कुछ ऑप्शंस हैं और यहाँ दरमियान में कुछ ऑप्शंस हमारे पास नज़र आ रहे हैं जो कि शॉर्टकट हम इन्हें कह सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले हम इनको डिस्कस कर लेते हैं टॉप वालों को। तो यहाँ पे देखें एक मेन्यू हाइड और मेन्यू शो का ऑप्शन है, राइट। ये वाला मेन्यू अगर आप हाइड करना चाह रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास कुछ रिसोर्सेज हैं canva की तरफ से, आ, इनको आप देख सकते हैं। इनवाइट your team, मतलब कुछ शॉर्टकट्स हैं। अगर डायरेक्टली आप लोगो डिज़ाइन करना चाह रहे हैं, फ्लायर डिज़ाइन करना चाह रहे हैं, तो डायरेक्टली इन पर क्लिक करके उनके आर्ट बोर्ड जो है वो आप ओपन कर सकते हैं, राइट। और यहाँ पे फिर मज़ीद कुछ रिसोर्सेज हैं, यहाँ पे कुछ प्राइसिंग प्लान्स हैं और यहाँ पे canva की तरफ से कुछ और रिसोर्सेज हैं लर्निंग मटेरियल के। अगर आप आ, सीखना चाह रहे हैं canva के अबाउट बहुत ज़्यादा डीपली, तो इस कोर्स के अंदर भी मैं आपको तकरीबन एक टू ज़ी सारी चीज़ें ही सिखा दूंगा। मज़ीद इनको जाके आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक आइकन है, अगर आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड करना चाह रहे हैं canva को अपने पीसी या मैक के अंदर, जिस तरह से इलस्ट्रेटर या फोटोशॉप को करते हैं, तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ सेटिंग्स हैं, अकाउंट की सेटिंग्स कर सकते हैं आप। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे देखें हम अपने प्रोफाइल का नेम और ये सारी चीज़ें, प्रोफाइल पिक्चर अपलोड कर सकते हैं। ये सारे काम आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे जो ऑप्शन है वो बहुत मेन ऑप्शन है, ये क्रिएट डिज़ाइन का। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखें बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। आपको क्या डिज़ाइन करना है आप सिंपल यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और डायरेक्टली उसी तरह का एक आर्ट बोर्ड आपके सामने शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं हमारे पास, कस्टमाइज साइज़ का। अगर इनके अलावा कोई और साइज़, कोई और डिज़ाइन आप करना चाह रहे हैं तो इस पर क्लिक करके आप साइज़ और विड्थ और हाइट देंगे और उसके बाद क्रिएट डिज़ाइन कर देंगे यहाँ से, तो उसी तरह का आर्ट बोर्ड खुल जाएगा उतने ही साइज़ का, राइट। अगर मैं इसको करूँ, और इसके अलावा अगर कोई ऐसी चीज़ जो कि आपको यहाँ पे नज़र नहीं आ रही और आप वो डिज़ाइन करना चाह रहे हैं, let's suppose channel art मुझे डिज़ाइन करना है, तो मैं यहाँ पे सर्च कर लूँगा, राइट, चैनल आर्ट, और यहाँ पे देखें चैनल लोगो, चैनल आर्ट, तो इनसे जो भी आप क्लिक करेंगे उसी तरह के टेम्पलेट्स और उसी तरह का आर्ट बोर्ड आपके सामने खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास अगेन वही अकाउंट सेटिंग्स हैं जो यहाँ से आ रही थी, और कुछ और ऑप्शंस हैं गेट हेल्प के, यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं। तो ये थे टॉप के ऑप्शंस। अब आ जाते हैं ज़रा हम लेफ़्ट साइड वाले ऑप्शंस पे। यहाँ पे हमारे पास होम है, जहाँ पे हमारे पास ये सारी चीज़ें शॉर्टकट्स नज़र आ रहे हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे ऑप्शंस हैं टेम्पलेट्स के। canva के अंदर बहुत सारे जो है वो टेम्पलेट्स मौजूद हैं, प्री बिल्ड, प्री डिज़ाइंड, जिनको आप क्या कर सकते हैं, जस्ट क्लिक के ज़रिए एडिट कर सकते हैं और उनके अंदर अपने डिज़ायर्ड कंटेंट, अपने डिज़ायर्ड इमेजेस वो सारी कर सकते हैं। यहाँ पे देखें बहुत सारी अनलिमिटेड टेम्पलेट्स यहाँ पे मौजूद हैं हर कैटेगरी की। Let's suppose यहाँ पे मैं फ्लावर लिखता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, फ्लावर के जो वो हैं टेम्पलेट्स आ जाएंगे जिनको मैं बाकायदा ईजीली एडिट कर सकता हूँ। यहाँ पे देखें, ठीक है, इनको जस्ट वन क्लिक के ज़रिए मैं एडिट कर सकता हूँ। वापस चलते हैं, हमारे पास यहाँ पे फिर एक और ऑप्शन है प्रोजेक्ट्स का। यहाँ पे आपको वो प्रोजेक्ट्स नज़र आएंगे जो आपने किए हुए हैं या जिन पे आप काम कर रहे हैं, राइट, जो आपने या कंप्लीट करके डाउनलोड कर ली, वो सारे आपको यहाँ पे नज़र आएंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास कुछ टूल्स हैं जो कि canva प्रो वर्जन के अंदर है, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा जब मैं प्रो वर्जन पे वीडियो रिकॉर्ड करूँगा। तो ये सारी चीज़ें। उसके अलावा यहाँ पे मॉकअप है जो कि बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, स्मार्ट मॉकअप। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, किसी भी तरह का मॉकअप डिज़ाइन कर सकते हैं। आपने डिफरेंट मॉकअप्स देखे होंगे, यहाँ पे अपना लोगो, अपनी वेबसाइट का या किसी भी चीज़ का, प्रोडक्ट का आप डिज़ाइन लगा सकते हैं, राइट। उसके बाद क्रिएट टीम, अगर आप किसी को इनवाइट करना चाह रहे हैं अपने डिज़ाइन को एडिट या एक्सेस करने के लिए तो यहाँ से आप वो कर सकते हैं। तो ये एक जनरल सा ओवरव्यू था canva का डैशबोर्ड का, और यहाँ पे इन सारे ऑप्शंस को हम वन बाय वन क्या करेंगे, एक्सप्लोर करेंगे और इनको यूज़ करके देखेंगे। तो I hope आपको समझ आई होगी। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियोस आपको टाइमली मैनर्स में मिलें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफ़िज़।
आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे Canva Pro versus Canva free, इन दोनों में क्या डिफरेंस है, आपके लिए सूटेबल कौन सा है। तो इसको प्रैक्टिकली लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर चल के देखते हैं।
हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे देखें, हम अगर प्राइसिंग एंड प्लान्स में जाएं और यहाँ पे ये फ्री वाला वर्जन है और प्रो, सिंपल हम इसके ऊपर क्लिक करें और उसके बाद यहाँ पे हम सी प्राइसिंग पे क्लिक करें तो यहाँ पे देखें हमारे पास कंपैरिजन आ गया canva फ्री का और canva Pro का। canva फ्री के लिए आपको कोई पेमेंट नहीं देनी, बिल्कुल भी ज़ीरो डॉलर के अंदर ये आपको लाइफ टाइम के लिए अवेलेबल है, राइट। इसके अलावा यहाँ पे देखें, यहाँ पे इतनी सारी टेम्पलेट्स मौजूद हैं, हंड्रेड प्लस डिज़ाइंस मौजूद हैं, one million plus free stock photos and graphics मौजूद हैं, five G B cloud storage मौजूद है, राइट। और काफ़ी सारे ये जो ऑप्शंस आपको नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा canva Pro के अंदर देखें, यहाँ पे hundred plus million premium stock images मौजूद हैं। उसके अलावा अनलिमिटेड फीचर्स हैं, फोल्डर्स हैं, प्रीमियम कंटेंट आपको एक्सेस करने को मिलेगा। टेम्पलेट्स, आपको इतनी सारी टेम्पलेट्स मिलेंगी जिनको आप सिंपल वन क्लिक के ज़रिए एडिट करके एक्सपोर्ट कर सकते हैं, अपना टाइम बचा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पे देखें वन टेराबाइट की क्लाउड स्टोरेज भी है, मतलब आप अपने डिज़ाइंस को canva के अंदर ही रख सकते हैं और वहीं से जब चाहें एक्सेस कर सकते हैं दुनिया के किसी भी कोने के अंदर, राइट। तो ये हैं Canva Pro versus Canva free, right. अब जो canva Pro है उसकी प्राइस है fifty four point nine nine dollar per year. तो अब आपको कौन सा चूज़ करना चाहिए, ये टोटली डिपेंड करता है आपकी नीड के ऊपर। अगर आपके पास क्लाइंट्स हैं और आपके काम के लिए आपको ज़रूरत है canva Pro की और उन प्रीमियम रिसोर्सेज की, तो आप canva Pro ले सकते हैं। Otherwise Canva free right now अगर आप बिगिनर हैं तो आपके लिए canva फ्री बहुत है, आप इसके ज़रिए हर तरह की एडिट्स कर सकते हैं। इस पूरे कोर्स के अंदर मैं आपको दोनों का आ, करके दिखाऊंगा, canva फ्री के अंदर भी काम और canva Pro के अंदर भी काम। बेसिकली डिज़ाइन इंटरफेस सारा कुछ सेम रहेगा, बस कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स वहाँ पे मिल जाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा रिसोर्सेज हमें canva Pro के अंदर मिल जाएंगे, राइट। तो ये इस तरह से है। इसके अलावा एक और हैक है कि आप मार्केट के अंदर बहुत सारे लोग canva Pro जो है वो रीसेलर बेच रहे हैं टीम्स के ज़रिए, और वो आपको बहुत ही ज़्यादा कम प्राइसेस के अंदर दो सौ तीन सौ के अंदर मिल जाएगा पर ईयर, राइट। तो आप चाहें तो वो ख़रीद सकते हैं। तो I hope आपको समझ आई होगी canva फ्री और canva Pro के अंदर क्या डिफरेंस है। मज़ीद आगे चल के इसको हम देखेंगे तो हमें समझ आ जाएगी कि क्या फ़र्क है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. Subscribe नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।
अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम canva के एडिटर का जो ओवरव्यू है, डैशबोर्ड है, उसकी तरफ जाएंगे और उसको देखेंगे और उसके अंदर जो भी ऑप्शंस हैं उनके अबाउट मैं आपको बताऊंगा, राइट। तो हम चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर ये सारा कुछ देखने के लिए।
तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। अब यहाँ पे ये वाले ऑप्शंस तो मैंने आप लोगों को डायरेक्टली एक्सप्लेन कर दिए थे, राइट। लेकिन आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो canva एडिटर की बात करने जा रहे हैं। अब उस एडिटर को हम कहाँ से एक्सेस करेंगे, जो कि मेन फीचर है canva का, और जितने भी डिज़ाइनिंग्स और एडिट्स होंगे वो वहीं पे होंगे। तो हम सिंपली उसको एक्सेस करने के लिए यहाँ से हम किसी भी उस पर क्लिक कर सकते हैं, राइट। इसके अलावा कस्टमाइज साइज़ पे क्लिक करके यहाँ पे साइज़ दे के क्रिएट करेंगे तो भी हमें एडिटर खुल जाएगा। अगर हम यहाँ टेम्पलेट्स पे आकर किसी टेम्पलेट को चूज़ करते हैं तो तब भी क्या हो जाएगा, वहाँ पे हमारे पास एडिटर ओपन हो जाएगा। Let's suppose मैं इसको एडिट करता हूँ, इस टेम्पलेट को मैं एडिट करता हूँ, तो यहाँ पे देखें हमारे पास कंप्लीट जो है डैशबोर्ड नज़र आ चुका है। ये एडिटर का डैशबोर्ड है। ये वाले ऑप्शंस को हम आज डिस्कस करेंगे कि इनका क्या मतलब है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला ऑप्शन है फाइल का। इसके अंदर कुछ ऑप्शन आपको मिल जाते हैं जिसके अंदर आप इस कैनवस के अंदर आ, कुछ चेंजेस ला सकते हैं, कुछ ऑप्शंस शो करवा सकते हैं, कुछ ऑप्शंस हाइड कर सकते हैं। Let's suppose यहाँ पे मैं रूलर्स गाइड को शो करवाना चाह रहा हूँ, तो इस तरह से यहाँ पे देखें मैं उसको शो करवा सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, import file, create new design, find and replace text. Let's suppose मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि यहाँ पे डेली को फाइंड करना है और उसकी जगह पे रिप्लेस कर देना है एहसान, ठीक है। तो यहाँ पे देखें उसकी जगह पे, तो जब आप बड़े डिज़ाइंस क्रिएट करेंगे तो फिर एक ही टाइम में आप सबको इस तरह से अगर कोई भी वर्ड आपको रिप्लेस करना है तो कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे और आप फोल्डर्स बना सकते हैं, कमेंट्स देख सकते हैं, वर्जन हिस्ट्री देख सकते हैं, मेक अ कॉपी, डाउनलोड कर सकते हैं डिज़ाइन को। तो ये बेसिक बेसिक से ऑप्शंस हैं, राइट। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है रीसाइज़ का। अब let's suppose ये वाला जो डिज़ाइन है वो five hundred by five hundred का है, लेकिन हमें इसको रीसाइज़ करना है three hundred by three hundred के अंदर, तो ये क्या इस ऑप्शन से हम इसको कर सकेंगे, लेकिन ये प्रो वर्जन के अंदर अवेलेबल है, राइट। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास दो और ऑप्शंस हैं, अंडू और रीडू। Let's suppose अगर यहाँ पे हमने ये जैसे चेंज किया तो अब मैं इसको ख़त्म करके प्रीवियसली दोबारा लेके आना चाह रहा हूँ, तो सिंपल इस पर क्लिक करूँगा। अगर ये मेरे से गलती से हो गया तो फिर मैं इसको वापस इस तरह से रीडू कर दूँगा, राइट। तो ये ऑप्शंस हैं। उसके अलावा ये एक इंडिकेशन है कि आपके डिज़ाइन में जो चेंजेस आपने किए हैं वो सेव हो चुकी हैं या नहीं हो चुकी है, राइट। उसके अलावा यहाँ पे आप इस डिज़ाइन को नाम दे सकते हैं। Let's suppose मैं यहाँ पे इस तरह से दे सकता हूँ नाम इस डिज़ाइन को। उसके अलावा यहाँ पे फिर अगेन आप क्लिक करोगे तो प्राइसिंग पे पहुँच जाओगे, अपना प्लान अपग्रेड करने के काबिल हो जाएंगे। अगर इस डिज़ाइन को आप चाहते हैं कि कोई और भी एक्सेस कर पाए, आपका टीम मेंबर या आपका जो है स्टूडेंट कोई भी, तो यहाँ पे आप उसको ऐड कर सकते हैं, वो इस डिज़ाइन को एडिट कर सकेगा और इसको डाउनलोड कर सकेगा। उसके अलावा यहाँ पे शेयर का ऑप्शन है, यहाँ से हम इसको क्या कर सकते हैं, इस डिज़ाइन को जो हमने बनाया है इसको डाउनलोड कर सकते हैं, डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, या फिर यहाँ पे हम इसका लिंक जनरेट करके किसी को लिंक भेज सकते हैं, उसके ज़रिए ये वो अपने canva अकाउंट से इस डिज़ाइन को एक्सेस कर पाएगा, राइट। तो ये कुछ ऑप्शंस थे। उसके बाद हम आ जाते हैं लेफ़्ट साइड के ऊपर यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे जो पहला ऑप्शन है वो है टेम्पलेट्स। अब यहाँ पे जितने भी टेम्पलेट्स नज़र आ रही हैं वो इसी साइज़ की नज़र आ रही हैं। अगर मैं लोगो का एडिटर खोलूँगा तो लोगो के सारे टेम्पलेट्स नज़र आएंगे, राइट। तो यहाँ पे आप स्पेसिफिक सर्च भी कर सकते हैं। Let's suppose मैं सर्च करता हूँ सन, ठीक है, तो हमारे पास उसी तरह की टेम्पलेट्स आ जाएंगे जिनको आप एडिट कर सकते हैं। Let's suppose मैं इसको एडिट करना चाह रहा हूँ, मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देखें अब मैं इसको एडिट कर सकता हूँ। ठीक है, आ, इसी तरह यहाँ पे कुछ हमारे पास जो है वो है फिल्टर्स हैं। अगर मैं चाह रहा हूँ कि सिर्फ येलो कलर के अंदर शो हो मुझे इमेजेस, तो देखें सारी येलो वाली शो हो गई हैं। अगर मैं चाहता हूँ ग्रीन वाली शो हो तो यहाँ पे देखें ग्रीन जितने भी हैं वो वाली शो हो गई हैं। तो ये है टेम्पलेट का ऑप्शन। उसके बाद है एलिमेंट्स का ऑप्शन। Let's suppose इस डिज़ाइन के अंदर मैं कोई भी एलिमेंट यूज़ करना चाह रहा हूँ, कोई लाइन, शेप, डॉट्स या कोई भी और एलिमेंट, यहाँ पे काफ़ी सारे एनिमेशन, गिफ्ट, फोटोज़, वीडियोज़ और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं जिनको आप क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं अपने डिज़ाइन के अंदर। Let's suppose मैं इसको यूज़ करना चाह रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए ये हमारे पास आ गया। इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखें इसको जहाँ पे भी मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ इसको यहाँ पे इस तरह से यूज़ कर सकता हूँ। फिर इसको जैसे मैंने यूज़ किया तो यहाँ पे इसके रेलिवेंट और ऑप्शंस आ गए। आप इसको एनिमेट कर सकते हैं। Let's suppose यहाँ पे देखें आप इसको इस तरह से डिफरेंट एनिमेशंस दे सकते हैं, फ्लिप कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, इसकी पोजीशन सेट कर सकते हैं, इसकी ओपेसिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से। तो हर एलिमेंट की यहाँ पे मज़ीद आपको सेटिंग्स मिल जाएंगी। उसके अलावा इसके ऊपर लिंक लगा सकते हैं, कोई इस पर क्लिक करे तो वो उस लिंक पर रीडायरेक्ट हो जाए। तो ये वाले सारे ऑप्शंस आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो ये है एलिमेंट का ऑप्शन। इसके अंदर काफ़ी सारे एलिमेंट्स मिल जाएंगे जिनको हम फ्यूचर में चल के यूज़ करेंगे। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे अपलोड्स, आप अपने लैपटॉप या इंस्टाग्राम या किसी भी सोशल मीडिया से इमेजेस अपलोड कर सकते हैं ये इस अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ करने के लिए। Let's suppose मैंने यहाँ पे अपलोड करता हूँ, ये मेरे पास एक लोगो है जिसको मैं let's suppose मैं अपने डिज़ाइन के अंदर यूज़ करना चाह रहा हूँ। तो मैंने सिंपल ये अपलोड कर दिया और मैंने इस पर क्लिक किया तो अब मैं इसको अपने डिज़ाइन के अंदर यूज़ कर सकता हूँ। ये मैं रैंडमली इमेजेस यूज़ कर रहा हूँ। फ्यूचर में चल के हम प्रोफेशनली एक बिल्कुल डिटेल के अंदर हम ये काम करेंगे। अभी जस्ट मैं आपको सिर्फ ऑप्शंस की how now दे रहा हूँ। उसके अलावा यहाँ पे टेक्स्ट है और बहुत सारे फ़ॉन्ट्स, हर तरह के फ़ॉन्ट्स यहाँ पे मौजूद हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो अपने डिज़ाइन के ऊपर। Let's suppose यहाँ पे हमारे पास नियॉन की तरह का, अच्छा ये प्रो फीचर, ये प्रो के अंदर है जिनके ऊपर ये क्राउन लगा हुआ है, ये प्रो वाले फ़ॉन्ट्स हैं या प्रो वाली चीज़ें हैं, उनको आप प्रो वर्जन में ही यूज़ कर पाएंगे। Let's suppose ये एक टेक्स्ट है, इसको मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ अपने डिज़ाइन के अंदर, तो यहाँ पे देखिए मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, राइट। तो यहाँ पे आपको हर तरह का टेक्स्ट मिल जाएगा, हर तरह का फ़ॉन्ट स्टाइल मिल जाएगा और बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, राइट। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास प्रोजेक्ट्स हैं, जो प्रोजेक्ट्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं, या जैसे ये हम डिज़ाइन कर रहे थे वो देखें यहाँ पे शो हो चुका है, और जितने भी फोल्डर्स वगैरह डिज़ाइंस हैं वो सारे आपको यहाँ पे नज़र आ जाएंगे। इसके अलावा आप मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप स्टॉक इमेजेस को एक्सेस करना चाह रहे हैं तो यहाँ से देखें लेके आ सकते हैं। उसके अलावा ऑडियो अगर आप एक्सेस करना चाह रहे हैं तो ये देखें यहाँ पे आ गया है। बैकग्राउंड्स यहाँ पे देखें डिफरेंट तरह के बैकग्राउंड्स हैं। अगर मैं इनको डिलीट कर दूँ और इसको भी मैं डिलीट कर दूं। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे डिफरेंट बैकग्राउंड्स हैं, इनको आप इस तरह से बैकग्राउंड्स को सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे और वीडियो स्टाइल्स, चार्ट्स और यहाँ पे और बहुत सारे क्यू आर कोड और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको canva का एडिटर का जो आ, टूर है वो पसंद आया होगा, आपको समझ आई होगी कि क्या कौन कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं canva के एडिटर के अंदर और उनको आप किस किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये तो बेसिक से वो थे, आगे चल के मज़ीद इन पे जब हम प्रैक्टिकल काम करेंगे तो आपको मज़ीद चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. Subscribe कर लें, लाइक कर दे वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।
अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकली लेके चलूँगा डिज़ाइन के ऊपर और आज हम फाइवर का थंबनेल डिज़ाइन करेंगे और देखेंगे कि उसके अंदर किस किस तरह से हम एलिमेंट्स को यूज़ कर सकते हैं। तो हम चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे देखें काफ़ी सारे थंबनेल्स हमारे सामने मौजूद हैं और हम इस तरह के एक थंबनेल डिज़ाइन करते हैं। उसके बाद इस तरह का भी एक थंबनेल डिज़ाइन करेंगे जहाँ पे एक बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट जो इमेज है वो हमारे पास है या इस तरह का, राइट। तो सबसे पहले हम इस तरह का एक जो है वेबसाइट थंबनेल डिज़ाइन करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ से चला जाता हूँ होम पेज के ऊपर और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर मैं लिखूँ फाइवर तो I hope यहाँ पे फाइवर थंबनेल का कोई वो मौजूद नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, फाइवर के जो थंबनेल साइज़ है वो मुझे पता है। Let's say कि हम फाइवर का जो थंबनेल साइज़ है वो सर्च कर लेते हैं। आ, तो यहाँ पे हमारे पास फाइवर का thumbnail five fifty by three seventy है। तो सिंपल मैं यहाँ पे आता हूँ five fifty by three seventy और यहाँ पे मैं इसको डिज़ाइन क्रिएट कर देता हूँ। हम चले जाएंगे कैनवस के ऊपर। तो बेसिकली हमें कुछ इस तरह का कुछ डिज़ाइन करना है। तो हम यहाँ पे आ चुके हैं कैनवस के ऊपर और यहाँ पे सबसे पहले हमें एक बैकग्राउंड चाहिए और उसके ऊपर हमें ये सारी सेटिंग्स चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक बैकग्राउंड सेट करता हूँ और यहाँ पे बैकग्राउंड क्लिक करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ वेबसाइट। अच्छा, यहाँ पे हमारे पास कोई वेबसाइट वाला वो नहीं है। हम चलते हैं गूगल पे और यहाँ पे मैं लिखता हूँ वेबसाइट्स। सिंपल यहाँ पे इमेजेस पे जाऊँगा। इमेजेस पे जाने के बाद यहाँ पे देखें कुछ इस तरह से हमारे पास ये वाला बैकग्राउंड मौजूद है या फिर हम ये वाला बैकग्राउंड ले लेते हैं, राइट। तो इसको मैं क्या कर लूँगा, सेव कर लेता हूँ और वापस चलेंगे और इसको हम क्या कर देंगे, अपलोड कर देंगे यहाँ पे। ओके, ये हम यहाँ पे अपलोड करके इसको हम बैकग्राउंड के ऊपर कुछ इस तरह से सेटअप कर देंगे।
इसको मैं मज़ीद इस तरह से कुछ सेटअप कर दिया मैंने इसको। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, इसकी जो ओपेसिटी है वो थोड़ी सी कम कर सकता हूँ, बट मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे हमारे पास ओपेसिटी है, इसको मैं कुछ इस तरह से थोड़ी कम कर लूँगा। और इसके बाद हमारे पास यहाँ पे देखिए एक शेडो है ऊपर की तरफ, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एलिमेंट्स में आऊँगा। एलिमेंट्स में आने के बाद यहाँ पे मैं एक और जो है वो शेप यहाँ पे मैंने ले ली है, इसको मैं यहाँ पे सेट करूँगा कुछ इस तरह से, और फिर इसकी ओपेसिटी जो है वो मैं कम कर दूंगा यहाँ पे कुछ इस तरह से, राइट। तो ये हमारे बैकग्राउंड जो है वो सेटअप हो चुका है बिल्कुल इसी तरह से। अब हमें ये वाला सेक्शन जो है वो डिज़ाइन करना है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ऑल शेप्स में आता हूँ। ऑल शेप्स में आने के बाद और यहाँ पे देखें कुछ इस तरह का जो है वो मैं शेप यहाँ से ले लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। अच्छा, इस शेप का मैं जो कलर है वो चेंज कर लेता हूँ जो वो था, ओके। और यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा इस तरह से कुछ इस तरह से, अच्छा ये थोड़ा सा, चले हम ये वाली शेप यूज़ कर लेते हैं, उन्होंने दूसरी शेप यूज़ की हुई थी तो मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ, राइट। चलें इसको डिलीट करते हैं, सेम उसी तरह की कोई शेप यूज़ करते हैं। यहाँ पे ये हमारे पास वो शेप रही, राइट। इस शेप को मैं डिलीट कर दूंगा सिंपल यहाँ पे क्लिक करके, राइट क्लिक करके, और इसको यहाँ पे इस तरह से लाके इसको कुछ इस तरह से मैं सेट कर लूँगा और इसका जो साइज़ है वो मैं कुछ इस तरह से बड़ा कर लूँगा। ओके, ये हमारा वो साइज़ हो गया। इसका कलर भी मैं क्या कर लेता हूँ, चेंज कर लेता हूँ यहाँ से, सिंपल कुछ इस तरह से। अब हमें इसके अंदर लगानी है एक इमेज इस तरह से, तो मैं क्या करता हूँ, एक और शेप लेता हूँ, यहाँ से आता हूँ और यहाँ से अब की बार मैं क्या कर लेता हूँ, एक सर्कल ले लेता हूँ। इस सर्कल को मैं इसके अंदर रखता हूँ, इसका मैं कलर जो है वो चेंज कर देता हूँ सम सॉर्ट ऑफ this, और इसको मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ इस तरह से, सेंटर के अंदर रख के ये मैंने यहाँ पे ये रख दिया। इसको मैं मज़ीद थोड़ा सा, ओके परफेक्ट, यहाँ पे ये आ चुके हैं। अब इसके अंदर हमें लगानी है एक इमेज। इमेज के लिए हम यहाँ पे ये फ्रेम्स में आए, ठीक है, और यहाँ पे देखें ऑप्शन होगा फ्रेम्स का, ये फ्रेम्स का ऑप्शन रहा। इसको सॉरी
हम यहाँ से ये फ्रेम चूज़ करेंगे और इस फ्रेम को इसके अंदर कुछ इस तरह से सेट करेंगे और इसका साइज़ जो है वो यहाँ से इस तरह से एडजस्ट कर देंगे। इसको मैं मज़ीद थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। ओके, ये हमारे पास फ्रेम सेट हो चुका है। अब इसके अंदर मुझे इमेज लगानी है तो मैं सिंपल यहाँ से एक इमेज अपलोड कर लूँगा। Let's say यहाँ से मैं ये इमेज अपलोड कर लेता हूँ और इस इमेज को ड्रैग करके इसके अंदर ड्रॉप कर दूंगा। अब यहाँ पे देखें ये इमेज लग चुकी है। इसका साइज़ मुझे अगर एडजस्ट करना है तो मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा और यहाँ पे देखें इसको इस तरह से मैं एडजस्ट कर सकता हूँ। तो राइट now ये काफ़ी अच्छी लग रही है तो इसी तरह रहने दूंगा। अब हमें क्या करना है, इस लेफ्ट साइड पे कुछ टेक्स्ट चाहिए और यहाँ पे कुछ आइकन्स और बटन चाहिए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे अगेन शेप्स पे आऊँगा और यहाँ पे हमारे पास ये शेप्स मौजूद हैं। यहाँ पे हमारे पास ये शेप मौजूद है, इसको मैं यहाँ पे सेट कर लूँगा कुछ इस तरह से और इसको यहाँ पे मैं ऐसे सेट कर लेता हूँ। इसके ऊपर मुझे क्या करना है, लोगोज रखने हैं। अभी के लिए मैं कोई नया लोगो अपलोड नहीं कर रहा, तो आप अपने लोगोज इस तरह से अपलोड करके उसके ऊपर इस तरह से सेट कर सकते हैं। राइट, मैं इसको कॉपी करूँगा, पेस्ट करूँगा again just for the sake of learning कि आपको मैं दिखा सकूँ। इस तरह से लोगो एडजस्ट हो जाएंगे। यहाँ पे ये लोगो एडजस्ट हो गए। उसके बाद जो ऑप्शन था यहाँ पे वो था टेक्स्ट का, तो मैं यहाँ पे क्या कर दूँगा, टेक्स्ट लिख दूंगा सिंपल। Let's say मैं यहाँ से कोई भी आ, बिल्कुल स्ट्रेट एंड वाइट टेक्स्ट ले लूँगा। ओके, let's say ये वाला टेक्स्ट मैं ले लेता हूँ। अब इसके ऊपर ये जो एक्स्ट्रा चीज़ है इसको मुझे डिलीट करना है। मैं सिंपल इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से डिलीट का बटन प्रेस कर दूंगा अपने पीसी से, और यहाँ पे अगेन डिलीट एंड डिलीट। अब यहाँ पे हमें क्या लिखना है, डिज़ाइन रीडिज़ाइन। तो मैं यहाँ पे इसको डिज़ाइन रीडिज़ाइन और इसका साइज़ जो है वो मैं छोटा कर दूंगा। ओके, यहाँ पे हमारे पास इसका साइज़ जो है वो छोटा हो चुका है और इसके जो कलर है इसका, इस टेक्स्ट का मैं यहाँ से चेंज कर लूँगा। ओके, और अगेन फिर मुझे यहाँ पे अगेन एक शेप लेनी है कुछ इस तरह से, और इसको मैं कुछ इस तरह से सेटअप कर दूंगा और इस पर राइट क्लिक करूंगा तो इसको सेंड टू बैक कर दूंगा ताकि ये इसके पीछे चला जाए। मज़ीद एक और बार क्लिक करूंगा, सेंड टू बैक, ये इसके भी पीछे चला गया। ओके, एंड अगेन इस पे मैं कॉपी करूंगा, पेस्ट करूंगा और इस तरह से यहाँ से वेबसाइट या लिख देता हूँ मैं यहाँ पे वर्डप्रेस वेबसाइट।
ओके, और इसको मैं मज़ीद यहाँ से एडजस्ट कर लूँगा, इसका साइज़ वगैरह एडजस्ट कर लूँगा। ओके, यहाँ पे ये यहाँ तक ये हमारे पास कंप्लीट हो चुकी हैं चीज़ें। उसके बाद हमें क्या करना है, ये वाला बटन सेटअप करना है। तो सिंपल अगेन मैं उसी तरह से शेप लूँगा एक और इसको यहाँ पे सेटअप करूँगा बटन की तरह, या किसी भी तरह का आप बटन बनाना चाहें वो बना सकते हैं। Let's suppose मैं राउंड बटन बनाना चाह रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे देखें ये वाली शेप ले लूँगा और इस शेप को जो है मैं उठा के यहाँ पे रखूँगा और इसकी जो साइज़ है उसको इस तरह से कुछ खींच लूँगा और इसके ऊपर अगेन यही टेक्स्ट को कॉपी करूँगा, कंट्रोल सी कंट्रोल we, यहाँ पे ला के इस पे लिख दूँगा ऑर्डर now और इसका जो साइज़ है वो मैं छोटा करके इसको यहाँ पे सेटअप कर दूँगा, राइट। तो यहाँ पे देखें हमारा समहाउ वही शेप आ चुकी है। तो ये मैंने एक रैंडम सा और बेसिक सा डिज़ाइन बनाना है जल्दी जल्दी के अंदर, बस आपको एलिमेंट्स का यूज़ करके दिखाया है। इसको मैंने बिल्कुल फुल पॉलिश नहीं किया और बिल्कुल बेसिक सा बनाया है। तो let's say अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे देखें ये डिज़ाइन भी मैंने canva से ही बनाया है बिल्कुल स्ट्रेट। तो आप इन एलिमेंट्स को यूज़ करते हुए इस तरह से कुछ अपना डिज़ाइन जो है वो प्रोसेस कर सकते हैं और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ आई होगी कि canva पे किस तरह से आप एक थंबनेल फाइवर का या किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं एलिमेंट्स को यूज़ करते हुए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. Channel को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें अगर आपको वीडियो पसंद आई है। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Ahsan Danish है। आज के इस लेक्चर के अंदर हम canva का दूसरी तरह का एक थंबनेल डिज़ाइन करेंगे जिसके अंदर हम एक ट्रांसपेरेंट कैरेक्टर को यूज़ करेंगे और उस तरह से उसको डिज़ाइन करेंगे। तो चले चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का हम जो है वो डिज़ाइन करेंगे थंबनेल। यहाँ पे देखिए एक ट्रांसपेरेंट कैरेक्टर मौजूद है, यहाँ पे भी देखिए या इस तरह से। तो हम क्या करेंगे, सिंपल आ, सबसे पहले अपने डिज़ाइन के ऊपर चलेंगे। यहाँ पे मैंने जो प्रीवियसली डिज़ाइन किया था उसको मैंने डिलीट कर दिया और यहाँ पे मुझे सबसे पहले क्या करना है, कुछ इस तरह का डिज़ाइन क्रिएट करना है। सबसे पहले मैं इसका बैकग्राउंड जो है वो सेट कर लेता हूँ। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, बैकग्राउंड पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं एक सॉलिड कलर ले लेता हूँ, राइट। इस तरह से मैंने एक सॉलिड कलर ले लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे शेप्स पे आऊँगा और मुझे यहाँ पे कोई अच्छी सी शेप चाहिए होगी जिसको मैं यूज़ करूँगा। Let's say मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ, राइट। तो इसको यूज़ करने के लिए मैं कुछ इसको यहाँ पे इस तरह से सेट कर देता हूँ और इस तरह से इसको सेट कर लेता हूँ यहाँ पे।
like that. Okay, ये हमारे पास एक बैकग्राउंड सेट हो गया। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे एक इस तरह का करेक्टर यूज़ करना है। अब ये करेक्टर आप किस तरह से ले सकते हैं, आप अपनी पिक्चर यूज़ कर सकते हैं, या मैं यहाँ पे देखता हूँ वाओ प्रोफेशनल गर्ल, ठीक है। यहाँ पे देखें कुछ इस तरह से आपको स्टॉक इमेजेस मिल जाएंगी। तो let's say मैं यहाँ पे इस इमेज को डाउनलोड करता हूँ, इस इमेज को सेव करता हूँ, लेकिन यहाँ पे देखें इसका बैकग्राउंड है। अब इस बैकग्राउंड को मैं किस तरह से रिमूव करूँगा, इसके लिए मैं एक थर्ड पार्टी जो है वो ऐप का यूज़ करूँगा, उसका नाम है रिमूव बीजी। इस तरह से आप करेंगे और यहाँ पे आके सिंपल यहाँ पे वो इमेज जो है वो अपलोड कर देंगे। अच्छा, यहाँ पे जो इस इमेज का वो था, मैं ये वाली इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ। ये जेपैग के अंदर इमेज है वो उसका जो है, तो यहाँ पे देखेंगे इसका बैकग्राउंड जो है वो ऑटोमेटिकली रिमूव कर देगा। तो यहाँ पे देखें हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट इमेज आ चुकी है, इसको मैं डाउनलोड कर लूँगा सिंपल, और यहाँ पे वापस आया और यहाँ पे उस इमेज को क्या कर लूँगा, अपलोड कर दूँगा। ये हमारे पास जो है बैकग्राउंड रिमूव्ड वाली ये इमेज मौजूद है। सॉरी मैं अपलोड करना भूल गया। ओके, यहाँ पे ये अपलोड हो चुकी है। इसका मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा क्रॉप कर लूँगा, ऊपर से भी थोड़ा क्रॉप कर लूँगा और यहाँ पे इसको कुछ इस तरह से सेट कर दूँगा और उसके बाद इसको थोड़ा सा इस तरह से खींच के ओके, यहाँ पे हमने इसको सेट कर दिया। ओके, अब यहाँ पे मुझे कुछ टेक्स्ट चाहिए और कुछ आइकन्स चाहिए, तो मैं सिंपल यहाँ पे टेक्स्ट पे आऊँगा और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, कोई अच्छा सा टेक्स्ट जो कि बिल्कुल विजिबल हो, इजी टू रीड हो, उस तरह का कोई टेक्स्ट यहाँ पे मैं चूज़ कर लूँगा। Let's say यहाँ पे मैं इस वाले टेक्स्ट को यूज़ कर लेता हूँ और इनको डिलीट कर देता हूँ, ये जो नीचे या ऊपर चीज़ें मौजूद हैं। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ वर्डप्रेस, इसको मैं थोड़ा सा छोटा करके इस तरह से इसका साइज़ एडजस्ट कर लूँगा।
ओके, अब इसका मैं थोड़ा सा इसको मैं विजिबल करना चाह रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, एक शेप लूँगा यहाँ से और वो ये वाली शेप है, इसको मैं इस तरह से इसके पीछे रख के एडजस्ट कर लूँगा। अब ये इसके ऊपर आ रही है, इसको मैं राइट क्लिक करके सेंड बैकवर्ड कर दूंगा। इसका मैं साइज़ जो है वो थोड़ा सा एडजस्ट कर लूँगा। अब जो ये है थोड़ा अच्छे से विजिबल हो रहा है ये टेक्स्ट, राइट। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से हमने लिखा। अब मज़ीद सेम अगेन मैं इसको कॉपी कर लूँगा, पेस्ट कर दूँगा इस टेक्स्ट को आ, और मैं इसको लिख दूँगा वेबसाइट या वेब डिज़ाइन। ओके, और अगेन फिर मैं एक और शेप लूँगा और इस बार इसको मैं कुछ इस तरह से सेट करके अगेन इसको सेंड बैकवर्ड कर दूंगा, राइट। लेकिन इस बार इसका मैं जो कलर है वो चेंज कर दूंगा। Let's say इसका कलर मैं ब्लैक कर दूंगा ताकि थोड़ा अच्छे से विजिबल हो, और इसके ऊपर जो टेक्स्ट है उसका कलर मैं येलो कर दूंगा। अब यहाँ पे देखें कुछ इस तरह से नज़र आ रहा है। तो इसको मैं मज़ीद अब इस तरह से भी आ, सेट कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं अपनी इमेज, जो भी आपकी इमेज है अपनी कन्वीनियंस के मुताबिक आप इसको इस तरह से सेट कर सकते हैं, राइट। उसके अलावा मुझे यहाँ पे कुछ आइकन्स चाहिए तो मैं आइकन यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ, जैसे WordPress P N G icon. यहाँ पे देखिए हमारे पास ये वर्डप्रेस का आइकन आ गया है। मतलब जो भी चीज़ का आइकन आप यूज़ कर रहे हैं उसको गूगल से इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद आप उसको सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद अगेन वही प्रोसेस आप उसको यहाँ पे अपलोड करेंगे और यहाँ पे वो मेरे ख्याल से आया नहीं। अगेन मैं इसको सेव करता हूँ। I don't think कि वो कहाँ पे चला गया है। तो मैं यहाँ पे चलें एसर का, यहाँ पे मेरे पास एक लोगो मौजूद है, आप जो भी लोगो यूज़ करना चाहें उसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको यहाँ पे एडजस्ट कर दूंगा कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे जितने भी लोगोज आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने यहाँ पे फिर बटन बनाना है तो बटन आप इस तरह से बना सकते हैं। मैं कुछ इस तरह से बटन बनाता हूँ कि आप इस तरह से एक स्लाइड लें और इसका जो कलर है वो आप सेट करें, जो भी आपकी मर्ज़ी हो। मैं ब्लैक कर देता हूँ और इसके अलावा इसी टेक्स्ट को मैं कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे ले आऊँगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा let's suppose order now, और इसका जो साइज़ है वो मैं काफ़ी कम कर देता हूँ इस बटन के मुताबिक। I think ये काफ़ी छोटा हो गया है।
ओके, अब इसको मैं यहाँ पे एडजस्ट कर लूँगा। अब इस बटन को थोड़ा सा प्रोफेशनल दिखाने के लिए मैं एक और यहाँ पे स्लाइड लूँगा और एलिमेंट लूँगा, इसको इसके ऊपर कुछ इस तरह से सेटअप करूँगा ताकि इसमें थोड़ा सा एक थ्री डी सा लुक आ जाए और इस तरह से। और इसकी ओपेसिटी जो है वो मैं थोड़ी कम कर दूंगा। अब यहाँ पे देखें एक प्रोफेशनल सा बटन बन गया हमारे पास। तो इस तरह से आप इस तरह के थंबनेल्स जो हैं वो डिज़ाइन कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो I hope आपको समझ आई होगी कि किस तरह से ये थंबनेल्स आप डिज़ाइन कर सकते हैं किसी भी तरह के। और मैंने काफ़ी सारी एलिमेंट्स का यूज़ किया यहाँ पे अकॉर्डिंग टू the need. तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे किस तरह से आप एक कोट की तरह की पोस्ट डिज़ाइन कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम या किसी भी पर्पज़ के लिए। जिस तरह की डिफरेंट कोट्स वाली जो हैं वो डिज़ाइन पोस्ट आप देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, उस तरह के डिज़ाइन आप किस तरह से कर सकते हैं। तो चले चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर सिंपल हम यहाँ पे क्लिक करेंगे क्रिएट ए डिज़ाइन के ऊपर, और क्रिएट डिज़ाइन क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे सिंपल कोट्स। और यहाँ पे देखिए आप किस तरह का साइज़, वो साइज़ ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो गया। आप ट्विटर के लिए करना चाह रहे हैं, फेसबुक के लिए करना चाह रहे हैं, इंस्टाग्राम के लिए चल करना चाह रहे हैं, इंस्टाग्राम स्टोरी के लिए करना चाह रहे हैं, किस चीज़ के लिए करना चाह रहे हैं, वो यहाँ पे आपको नज़र आ जाएंगी। तो let's suppose यहाँ पे हम एनिमेटेड करना चाह रहे हैं सोशल मीडिया जो है उसके लिए, तो मैं सिंपल यहाँ पे क्लिक करूँगा और मैं एक एनिमेटेड पोस्ट जो है वो यहाँ पे डिज़ाइन करूँगा। और यहाँ पे देखें जैसे मैंने उस पर क्लिक किया, यहाँ पे देखें काफ़ी सारी जो है वो पोस्ट यहाँ पे हमारे पास नज़र आ गई हैं, टेम्पलेट्स नज़र आ गई हैं। अब मेरी नीड के मुताबिक जो भी मुझे यहाँ पे नज़र आएगा, जो भी मुझे चाहिए होगा, उस तरह का जो पोस्ट है वो मैं यहाँ से ले लूँगा। अब मैं इस canva को प्रो के अंदर स्विच कर तो चुका हूँ। तो यहाँ पे देखें ये वाली जो टेम्पलेट्स हैं प्रो वाली, ये अब मैं यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि मेरे पास canva प्रो है। अदरवाइज़ आपके पास फ्री होगा तो आप इसको यूज़ नहीं कर सकेंगे। तो let's suppose मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखें एक पोस्ट जो है वो कुछ इस तरह से हमारे सामने मौजूद है। आप इसको इस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं लाइक that. Otherwise अगर आपकी नीड के मुताबिक कोई भी टेम्पलेट आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। राइट now मैं क्या करता हूँ, यहाँ से आ, कुछ इस तरह का ये वाला कोट यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं जो भी कोट लिखना चाहूँ, जो भी आ, करना चाहूँ वो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ। और यहाँ पे फिर मैं अपना, अब मुझे यहाँ पे कुछ ब्रांडिंग भी करनी होगी, ऑब्वियसली बात है अपने ब्रांड की जिस चीज़ के लिए मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अपना लोगो जो है वो अच्छी तरह से एक वाटर मार्क लगा देता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अपना लोगो जो है वो यहाँ से मैं अपलोड कर दूँगा।
तो let's say यहाँ पे मैं ऑलरेडी लोगो अपलोड कर चुका हूँ, तो इसको मैं एडजस्ट करूँगा कहीं पे भी जहाँ पे भी मुझे अच्छा लगेगा। Let's say मैं यहाँ पे इसको एडजस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरह से, या फिर मैं इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ इसकी जगह। इसको मैं क्या करता हूँ, डिलीट कर देता हूँ और इसकी जगह अपना लोगो लगाना चाह रहा हूँ, तो इसको मैं थोड़ा सा कुछ इस तरह से कर दूँगा, राइट। और इसको मैंने यहाँ पे सेट कर दिया और इसकी ओपेसिटी मैं थोड़ी सी कम कर देता हूँ। तो यहाँ पे क्या हो गई, हमारी ब्रांडिंग जो है वो अच्छे तरीके से हो गई उसी तरह से जिस तरह से हम चाह रहे थे, राइट। इसके अलावा अगर कोई और एलिमेंट इसके अंदर आप यूज़ करना चाह रहे हैं इस टेक्स्ट को, या इसका फॉन्ट स्टाइल आप चेंज करना चाह रहे हैं, तो यहाँ से आप इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं। जो भी फॉन्ट स्टाइल आप चाहते हैं वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप इसका कलर चेंज करना चाह रहे हैं तो वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आ, हमारे ब्रांड का कलर थोड़ा सा इस तरह से है, तो मैंने क्या किया, उस तरह से उसका कलर चेंज कर दिया, राइट। इसके अलावा अगर मैं इसके ऊपर कोई इफ़ेक्ट डालना चाह रहा हूँ, ग्लोइश सा इफ़ेक्ट इस तरह से या इस तरह से, तो वो मैं इफ़ेक्ट्स यहाँ से डाल सकता हूँ जिस तरह से ये हमारे पास। अदरवाइज़ मैं इसको बिल्कुल प्लेन रख सकता हूँ, राइट। और यहाँ पे मैं इसको एनिमेट भी कर सकता हूँ। जैसे अब यहाँ पे जो एनिमेटेड है वो टाइपराइटर वाली है, यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से ये एक पूरा कोट अच्छे से डिज़ाइन हो, हो गया। और इसके अलावा यहाँ से पोजीशन है, यहाँ से कॉपी स्टाइल है, और यहाँ पे कोई अगर आप लिंक ऐड करना चाह रहे हैं किसी टेक्स्ट के ऊपर तो लिंक लगा सकते हैं, राइट। इसके अलावा इसका साइज़ जो है वो थोड़ा सा बड़ा करना चाह रहे हैं तो कुछ इस तरह से आप इसका साइज़ टेक्स्ट का बड़ा कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो कोट है हमारी अपनी ब्रांडिंग के साथ अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है। और इसको हम क्या कर सकते हैं, सिंपल यहाँ पे क्लिक करने के बाद सिंपल डाउनलोड कर सकते हैं या डायरेक्टली सोशल मीडिया पे अपलोड कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ आई होगी किस तरह से एक कोट वाली पोस्ट आप डिज़ाइन कर सकते हैं अपने ब्रांडिंग के साथ। बहुत ही ईजी सी ट्रिक थी, बहुत ही ईजी सी प्रोसेस था। तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। अगर आपको canva के बेसिक एलिमेंट भी नहीं आते तो मैंने काफ़ी सारे वीडियोस पीछे रिकॉर्ड की हुई हैं, वो जाके आप देख सकते हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि किस तरह से आप canva को यूज़ करते हुए एक प्रोफेशनल सीवी बना सकते हैं या रेज्यूमे बना सकते हैं और उसके ज़रिए आप कहीं पे भी किसी भी कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं। तो सीवी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपके पास होनी चाहिए according to your professional skills. तो हर कोई डिज़ाइनर नहीं होता और उसे लेकिन सीवी की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। तो आप किस तरह से ईजिली डिज़ाइन कर सकते हैं आज के इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। तो हम चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे हमारे पास कुछ इस तरह से इंटरफेस मौजूद है। अगर यहाँ पे सिंपल हम क्लिक करेंगे क्रिएट डिज़ाइन के ऊपर और यहाँ पे सिंपल लिखेंगे हम सीवी कुछ इस तरह से, और यहाँ पे देखिए रेज्यूमे और किस तरह की आप सीवी क्रिएट करना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पे सिंपल रेज्यूमे पे क्लिक कर दूंगा और उसी स्टाइल की जो मेरे पास वो है सीवीज़ वो यहाँ पे आ जाएंगी और काफ़ी सारे टेम्पलेट्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पे हमारे पास ये फ़िल्टर है, अगर आप स्पेसिफिक कलर चाह रहे हैं अपने सीवी के अंदर तो उस तरह के टेम्पलेट देखना चाह रहे हैं तो यहाँ से सिलेक्ट करके उस तरह की जो वो है अप्लाई कर सकते हैं। अब let's suppose मुझे चाहिए एज अ डिज़ाइनर, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा डिज़ाइनर और यहाँ पे मेरे पास जो भी सीवी के टेम्पलेट्स आ जाएंगी वो एज अ डिज़ाइनर आएंगी, राइट। तो let's say as a designer मुझे सीवी मेरी थोड़ी सी क्रिएटिव होनी चाहिए मेरे पास, ठीक है। तो सिंपल मैं यूज़ करूँगा कुछ अच्छी सी सीवी, कुछ डिज़ाइनर के साथ वाली सीवी, लाइक जो लगे कि थोड़ी सी डिज़ाइनर के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी है। तो मेरे ख्याल से ये भी अच्छी है, थोड़ी सी आर्टिस्टिक लग रही है हमें यहाँ पे। इसको इसके बजाय हम क्या करते हैं, इसको यूज़ कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास कंप्लीट जो है डिटेल है। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ इस कैनवस को ताकि मुझे अच्छे से विजिबल हो। तो मैं सिंपल यहाँ पे कुछ इस तरह से आ गया। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सिंपल डबल क्लिक करके यहाँ पे अपना नाम लिख दूँगा। ओके, इस ये यहाँ से आउट हो रहा है, इसको मैं थोड़ा सा इसका साइज़ जो है वो छोटा कर दूँगा कुछ इस तरह से। ओके, अब ये परफेक्ट नज़र आ गया। यहाँ पे मैं लिख दूँगा जो भी है, let's say Canva Canva designer, let's say मैं आप जो भी लिखना चाहें। यहाँ पे मैं कुछ टेक्स्ट लिखूँगा और यहाँ पे आप अपने जो सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं वो देख सकते हैं। तो बाय the way आप यहाँ पे मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, राइट। और सिमिलरली सेम हैंडल यहाँ पे हमारा है और यहाँ पे आप अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स और सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखें ये हमारे पास, इसको आप बिल्कुल कुछ इस तरह से सेटअप कर सकते हैं, राइट। और यहाँ पे अपनी वो डिटेल्स जो हैं वो ऐड कर सकते हैं। अब let's suppose यहाँ पे हमारे पास मुझे एक और सेक्शन चाहिए जो कि यहाँ पे मौजूद नहीं है, तो मैं क्या करूँगा उसको एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाऊँगा, इसको भी पहले मैं ज़रा स्पेस क्रिएट करूँगा कुछ इस तरह से, राइट। ये स्पेस हमारे पास क्रिएट हो गई। अब मैं इसी सेक्शन को सिंपल कंट्रोल जी कर दूंगा, मैं इसको मैं कॉपी करूंगा, पेस्ट कर दूंगा, इसको मैं यहाँ पे ले आऊँगा सिंपल, और इसी तरह से कॉपी पेस्ट, और इसको मैं यहाँ पे ले आया और इसको मैं सेंड बैक कर दूंगा। ओके,
यहाँ पे हमारे पास वो एक और शेप आ गई। इसको मैं अगेन कॉपी पेस्ट इसके ऊपर ला के लिखूँगा और यहाँ पे मैं let's suppose लिखना चाहता हूँ हॉबीज़, तो मैंने यहाँ पे लिखा और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, इनको कॉपी पेस्ट और इसको लेके आके यहाँ पे एडिट कर सकता हूँ। Let's suppose cricket, और सिमिलरली इसको मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से एडजस्ट कर दूँगा। कॉपी पेस्ट अगेन यहाँ पे मैं लिख दूँगा म्यूज़िक। ओके, तो इसको जिस तरह से भी आप एडजस्ट करना चाहें कर सकते हैं। यहाँ पे मुझे अपनी इमेज रिप्लेस करनी है तो मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखें अब मेरे पास इमेज सिलेक्ट हो चुकी है। तो मैं इस इमेज को इस तरह से डिलीट का बटन प्रेस करके, सॉरी वो एक, तो हम क्या करते हैं इस इमेज को कर देते हैं डिलीट। ओके, ये हमारे पास इमेज डिलीट हो गई। यहाँ से अपनी इमेज अपलोड करेंगे और सिंपल इसके अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। राइट now मेरे पास ये इमेज मौजूद है, ये इमेज आई, इसको मैंने यहाँ पे सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। इसको मैं एडजस्ट करना चाह रहा हूँ, सिंपल डबल क्लिक करूँगा, यहाँ से खींच के थोड़ी सी यहाँ पे बड़ी कर दूंगा इसको और कुछ इस तरह से सेटअप कर दूंगा, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास हमारी जो सीवी है वो रेडी है और इसको आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड या डायरेक्टली सोशल मीडिया पे यहाँ पे भी आप शेयर करना चाहें शेयर कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ आई होगी किस तरह से हम canva को यूज़ करते हुए एक प्रोफेशनल एक अच्छी सीवी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने रैंडम सी बनाई है, आप जितनी एफर्ट करेंगे उतनी अच्छी सीवी बना पाएंगे। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ या डिटेल कोर्सेज आप तक टाइम तक पहुँच सकें, राइट। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे किस तरह से आप canva को यूज़ करते हो अपने लिए या अपने क्लाइंट के लिए एक अच्छा सा लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं उसके किसी भी ब्रांड के लिए। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं ये सारा काम हम किस तरह से करेंगे। हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर सिंपल आप क्रिएट डिज़ाइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे लोगो वाला template which is five hundred by five hundred, height and width same है इसकी। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं कैनवस के ऊपर और हमारे पास यहाँ पे देखिए काफ़ी सारी टेम्पलेट्स जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। अब आपको किस तरह का कलर वाले लोगो चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। Let's suppose मुझे पिंक चाहिए, यहाँ पे देखें पिंक वाले ही शो हो चुके हैं। अब मुझे स्टाइल या क्लॉथ क्लॉथिंग लोगो चाहिए, ठीक है, तो मैं यहाँ से वो सर्च भी कर सकता हूँ, आपको जो भी चाहिए। तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरह से ही आया है। तो या फिर किसी और लोगो को आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे उसको चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your style. यहाँ पे देखें ये जिम एंड फिटनेस का लोगो है, यहाँ पे क्लिनिक का लोगो है, ठीक है। और यहाँ पे देखें काफ़ी सारी चीज़ें मौजूद हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो राइट now let's say हम यहाँ पे लोगो यूज़ कर लेते हैं ये वाला।
तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे हमारे पास ये लोगो आ गया। यहाँ पे मैं अपने जो ब्रांड नेम है उसको रिप्लेस करूँगा, let's say she, and यहाँ पे मैं लिख दूँगा फैशन शॉप, let's say, ठीक है। आप इसको चेंज करके यहाँ पे साइड पे रख सकते हैं या जिस तरह से भी आप इसकी अरेंजमेंट करना चाहें। अगर आपको लोगो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल चाहिए तो आप कुछ इस तरह से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे अभी के लिए इसको मैं ज़रा डिलीट कर देता हूँ। अब मुझे इसको मज़ीद थोड़ा सा अच्छा करना है, स्पाइस अप करना है, तो मैं उसके लिए क्या कर लेता हूँ कि इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, सिर्फ एक इस लेटर को, इसको सिलेक्ट करके ओके, कुछ इस तरह से मैं इसको सेटअप कर दूंगा। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास कुछ लोगों की शेप आ गई, तो इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा सबको, इसको सेंटर में ले आऊँगा और यहाँ पे देखिए हमारे पास इसको मैं थोड़ा सा इधर अगेन मैं इसको ज़रा कंप्लीट को सिलेक्ट करके इसको लॉक कर दूंगा यहाँ से या ग्रुप कर दूंगा। तो फिर आप क्या कर सकते हैं, इसको इजीली मूव कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो यहाँ पे हमारे ब्रांड का नाम let's say थोड़ा सा बड़ा है, तो मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पे हमारे पास एक मैंने वो टेक्स्ट लिखा और इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ शीवे, let's say ये हमारे ब्रांड का नेम है। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ और इसका कलर मैं थोड़ा सा चेंज करना चाह रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे ये वाला कलर ले आता हूँ और ये मैंने इसको यहाँ पे एडजस्ट कर दिया। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल डॉट लगा देता हूँ जो कि थोड़ा सा क्लासी लगेगा। ओके, यहाँ पे हमारा लोगो जो है वो डिज़ाइन हो चुका है। एक टेम्पलेट हमने चूज़ की थी, उसको फिर अल्टर किया अकॉर्डिंग टू our need. अगर आप इसको चेंज करना चाह रहे हैं, यहाँ पे कुछ और लगाना चाह रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ एलिमेंट्स के अंदर आएँ। एलिमेंट्स में आने के बाद यहाँ पे देखें बहुत सारे ग्राफिक्स, बहुत सारी शेप्स यहाँ पे मौजूद हैं। Let's say मैं यहाँ पे ग्राफिक्स पे आ जाता हूँ और इन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखें मुझे सारे ग्राफिक्स जो हैं वो यहाँ पे शो हो गएंगे। मैं यहाँ पे सर्च कर लूँगा फैशन के रेलेवेंट ग्राफिक्स, तो let's say यहाँ पे देखें फैशन। अब मैं मान के चले मुझे ये वाला जो है वो अच्छा लग रहा है, इसको मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ इंस्टेड ऑफ this, तो मैं इसको डिलीट करूँगा और यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा सेट कर दूँगा।
और इसका साइज़ जो है वो मैं थोड़ा छोटा करके कुछ इस तरह से यहाँ पे लगा सकता हूँ। ओके राइट, तो ये हमारा लोगो जो है वो कंप्लीट हो चुका है कुछ इस तरह से। तो आप इस तरह से जो भी आपका लोगो हो, जिस तरह से भी आप उसको मैनेज करना चाह रहे हो तो आप कर सकते हैं। इवन आप इसको एनिमेट भी कर सकते हैं। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखें ये एनिमेशंस हैं, तो आप अपने लोगो को थोड़ा सा एनिमेट कर सकते हैं, स्पाइस अप कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ इफेक्ट्स देना चाह रहे हैं तो कुछ इस तरह से आप इसको इफेक्ट दे सकते हैं, राइट। यहाँ पे देखें काफ़ी सारे जो हैं यहाँ पे इफेक्ट के मोड्स हैं, ठीक है, और इनकी थिकनेस वगैरह आप यहाँ से उनको डील कर सकते हैं, उनको कम या ज़्यादा कर सकते हैं डायरेक्शन वगैरह की, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको आप यूज़ करते हुए एक प्रोफेशनल, एक अच्छा लोगो बना सकते हैं अपने या अपने क्लाइंट के लिए। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। सब्सक्राइब कर लें चैनल, वीडियो को लाइक कर दें अगर पसंद आई हो तो। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आप इंस्टाग्राम के लिए एक प्रोफेशनल स्टोरी, एनिमेटेड स्टोरी या फिर बिल्कुल सिंपल स्टोरी डिज़ाइन कर सकते हैं यूजिंग canva. तो हम चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे देखते हैं हमारे पास canva का डैशबोर्ड जो है वो ओपन हुआ हुआ है। सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे क्रिएट डिज़ाइन, और यहाँ पे हम लिखेंगे इंस्टाग्राम, और यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस आ जाएंगे, Instagram portrait, square, video, profile picture, reel, story. तो यहाँ पे हमारे पास स्टोरी अगर आप नॉर्मल डिज़ाइन करना चाह रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे। अगर वीडियो वाली सिलेक्ट करना चाह रहे हैं, कोई वीडियो स्टोरी बनाना चाह रहे हैं तो इस पर सिलेक्ट करेंगे। राइट now हम क्या करते हैं, कोई सिंपल सी स्टोरी बनाते हैं तो सिंपल इस पर क्लिक करेंगे और इसी तरह की हज़ारों टेम्पलेट्स हमारे सामने आ जाएंगी जिनको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं विद इन वन क्लिक। तो यहाँ पे देखें, अगर मज़ीद यहाँ पे इस फिल्टर को यूज़ करेंगे, कोई भी कलर जो ब्रांड कलर हमारा होगा उसको हम यूज़ करके उस तरह के जो है हमारे पास सेम टेम्पलेट्स आ गए उसी कलर के अंदर। तो let's say आप आ, क्या करना चाह रहे हैं, ये हायरिंग वाला यूज़ करना चाह रहे हैं, आ, कुछ इस तरह से अगर आप करना चाहें तो सिंपल यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अपना लोगो रिप्लेस कर सकते हैं या यहाँ पे लोगो की जगह अपना ब्रांड ब्रांड नेम लिख सकते हैं। तो let's say मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ रैंक यार्ड, राइट, और यहाँ पे जो जो चीज़ें चेंज हों वो कर लूँगा और यहाँ पे जो चीज़ें मुझे चेंज करनी होंगी वो मैं यहाँ पे कर लूँगा। Let's suppose hello at the rate rank yard dot com, right. तो इसको मैं थोड़ा सा इस जगह पे एडजस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे देखें ये हमारी एक स्टोरी जो है वो कम्प्लीटली रेडी हो चुकी है। इसके अंदर कोई और एलिमेंट्स आप यूज़ करना चाहें तो यहाँ से एलिमेंट्स यूज़ कर सकते हैं। कोई और इमेज, इस इमेज को रिप्लेस करके किसी और की इमेज यूज़ करना चाहें तो आप इसको डिलीट करके और यहाँ पे एलिमेंट्स में आके और यहाँ पे आप आएंगे इमेजेस वाले सेक्शन के अंदर। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, let's suppose आपको कोई और पिक्चर चाहिए, किसी लड़की की पिक्चर आप लगाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे देखें ये फ़ोटोज़ आ गई, इस पर क्लिक करेंगे हम और यहाँ पे देखें आ, सिंपल हम इसको यूज़ कर लेंगे, राइट। और इसको थोड़ा सा यहाँ से हम इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू our need. तो ये हमारा एक अच्छा सा जो है वो सीवी सॉरी एक इंस्टाग्राम स्टोरी डिज़ाइन हो चुकी है। इसको आप सिंपल यहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली शेयर भी कर सकते हैं, स्केड्यूल भी कर सकते हैं और यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं डायरेक्टली। तो सिंपल इसको डाउनलोड करें और इंस्टाग्राम के ऊपर स्टोरी लगा सकते हैं और अकॉर्डिंग टू your need इसको मज़ीद कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको समझ आई होगी किस तरह से आप एक अच्छी सी स्टोरी डिज़ाइन कर सकते हैं canva के अंदर अकॉर्डिंग टू your need. अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप एक प्रोफेशनल चैनल आर्ट डिज़ाइन कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए। तो चले चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर इसको देखते हैं। तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे देखें हमारे पास canva का डैशबोर्ड जो है वो ओपन है। यहाँ पे सिंपल हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे हम चैनल चैनल बैनर, ठीक है, चैनल आर्ट या चैनल बैनर। तो सिंपल इस पर क्लिक करेंगे और इसी तरह की काफ़ी सारे टेम्पलेट्स हमारे सामने शो हो जाएंगी जिनको यूज़ करते हुए हम एक प्रोफेशनल सा चैनल आर्ट जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे कैनवस जो है वो ओपन हो चुका है और यहाँ पे देखें काफ़ी सारे टेम्पलेट्स हमारे सामने शो हो गई हैं। तो अभी के लिए मैं क्या कर लेता हूँ, let's say अगर आपका गेमिंग चैनल है तो आप यहाँ से ये उठा सकते हैं और यहाँ पे लिख सकते हैं इवन जिस तरह का भी आपका चैनल चैनल है। गेमिंग देखें सारे जो चैनल आर्ट हैं वो गेमिंग वाले आ गए हैं। अगर आपका फैशन है तो आप सिंपल क्या कर सकते हैं, फैशन वाला कीवर्ड यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। स्पेसिफिक कलर चाहिए तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, स्पेसिफिक कलर वाली टेम्पलेट्स जो है वो चूज़ कर सकते हैं। तो राइट now जो है वो मुझे ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, मिनिमल सा, तो मैं क्या करता हूँ इसको यूज़ कर लेता हूँ। और यहाँ पे जो है मैं लिख लेता हूँ और यहाँ पे जो जो चीज़ें आपको चेंज करनी है वो आप चेंज कर सकते हैं। और इसके अंदर अगर आपको कोई पिक्चर लगानी है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से एलिमेंट लेंगे। मैं यहाँ पे बल्कि पिक्चर लगाना चाह रहा हूँ तो मैं एक पहले तो यहाँ पे एक सर्कल लूँगा और इसको मैं थोड़ा सा इस जगह पे सेट करूँगा, ओके, ये हमारे पास सर्कल सेट हो गया। अब इसके अंदर मैं एक फ्रेम लगा दूंगा। Let's say ये हमारे पास फ्रेम रहा, इसको मैं एडजस्ट कर दूंगा इसके अंदर। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ मज़ीद। ओके, ये इसका बॉर्डर जो है थोड़ा अच्छा सा नज़र आ गया। अब मैं इसके ऊपर सिंपल क्या कर लेता हूँ, एक पिक्चर लगा देता हूँ, जो भी मेरे ब्रांड की पिक्चर है या जो भी पिक्चर मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ। Let's say मैं ये वाली पिक्चर यूज़ करना चाह रहा हूँ, तो मैं इसको ड्रैग करके इसके अंदर यूज़ कर लूँगा और इसमें डबल क्लिक करके कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लूँगा, राइट। तो इस तरह से यहाँ से थोड़ा सा लाइक that. तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एक अच्छा सा चैनल आर्ट बना सकते हैं अकॉर्डिंग टू your need और अकॉर्डिंग टू your desire. यहाँ पे देखिए मैंने एक पोस्टर भी बनाया था काफ़ी अच्छा, इसी को यूज़ करते हुए यहाँ पे ये आपको पोस्टर नज़र आ रहा होगा। तो इस तरह से आप जितनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं यहाँ पे दिखाएं, डिफरेंट एलिमेंट्स को यूज़ करें और आप एक अच्छा सा चैनल आर्ट डिज़ाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम डिज़ाइन करेंगे यूट्यूब का थंबनेल और प्रोफेशनली एक अच्छा सा थंबनेल आप किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं यूजिंग canva. तो चले चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और इसको देखते हैं। तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे देखें हमारे पास एक ऑप्शन है क्रिएट डिज़ाइन का। सिंपल यहाँ पे क्रिएट डिज़ाइन करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे यूट्यूब। तो सिंपल यहाँ पे देखिए यूट्यूब का बैनर आप डिज़ाइन कर सकते हैं, चैनल लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं, डिस्प्ले ऐड डिज़ाइन कर सकते हैं। लेकिन राइट now हमें क्या डिज़ाइन करना है, यूट्यूब थंबनेल। तो सिंपल इस पर मैं क्लिक करूँगा और इसका आर्ट बोर्ड जो है वो हमारे सामने ओपन हो जाएगा। और इसके साथ साथ ही हमारे पास यहाँ पे देखिए बहुत सारी जो टेम्पलेट्स हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगी, राइट। अगर आप किसी स्पेसिफिक कलर की टेम्पलेट चाह रहे हैं तो यहाँ से आप कलर्स वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी कलर, राइट। तो सिंपल यहाँ पे हमारे पास देखिए ये एक प्रोफेशनल सा जो थंबनेल है वो यहाँ पे आ चुका है। अगर ये थंबनेल आप इस तरह का चाह रहे हैं, इस तरह का यूज़ कर सकते हैं। राइट now मैं इसको बनाना चाह रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे हमारे पास बड़ा अच्छा प्रोफेशनल सा थंबनेल आ चुका है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रियल एस्टेट। Let's suppose आपकी जो भी नीड है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अपना लोगो जो है वो रिप्लेस कर सकते हैं, जो कुछ भी, how to scale up your business, और यहाँ पे जो है अपनी इमेज है वो उसको चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और अपनी इमेज जो है वो यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ। सिंपल मैं इसको एडजस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरह से, राइट। और यहाँ पे जो भी टेक्स्ट वगैरह है वो सारी चीज़ें मैं चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे कुछ और एलिमेंट आपको ऐड करना है या कुछ भी ऐड करना है तो यहाँ से आप इन एलिमेंट्स के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, सर्कल और इमेजेस और इस तरह का कुछ एनिमेटेड आइकन्स, उनको जो भी आप यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। अगर इसको रिमूव करना चाहें और रिप्लेस करना चाहें तो इस पर क्लिक करके इसको सिंपल आप डिलीट करेंगे। और यहाँ पे देखिए हमारे पास आ, जो है बहुत सारे आइकन्स मौजूद है। यहाँ पे मैं लिखूँगा let's suppose building, और यहाँ पे देखिए मेरे पास काफ़ी सारे ग्राफिक्स आ गए। तो सिंपल मैं आ, मुझे इस तरह की बिल्डिंग चाहिए तो ये बिल्डिंग मैं यूज़ कर सकता हूँ, या फिर ये वाली बिल्डिंग को मैं इस तरह से यूज़ कर सकता हूँ। इसको मैं यहाँ पे ले आया, इसका मैंने जो साइज़ है उसको एडजस्ट कर लिया अकॉर्डिंग टू my need, और यहाँ पे मैंने इस तरह से इसको एडजस्ट कर दिया। और इसको मैं थोड़ा सा और एडजस्ट कर दूंगा। इस पर क्लिक करने के बाद इसका जो कलर है वो अकॉर्डिंग टू मेरी डिज़ायर है उसमें मैं चेंज कर सकता हूँ, जो भी मैं यहाँ पे कलर रखना चाहूँ। तो राइट now यही कलर अच्छा लग रहा है जो हमारा प्राइमरी कलर है। यहाँ पे देखिए हमारे पास एक अच्छा सा यूट्यूब का थंबनेल जो है वो डिज़ाइन हो चुका है। और मज़ीद आप यहाँ पे लगा सकते हैं सब्सक्राइब वाला बटन वगैरह या इस तरह के कोई भी चीज़ें। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे आपके पास आइकन्स आ गए। सिंपल इसको सिलेक्ट करें और यहाँ पे आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से, लाइक that. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक प्रोफेशनल यूट्यूब थंबनेल डिज़ाइन हो चुका है। तो I hope आपको समझ आया होगा कंप्लीट प्रोसेस। अगर आप फ्यूचर में इस तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले तमाम वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे कि किस तरह से आप एक बहुत ही प्रोफेशनल वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं canva के अंदर विजुअली ड्रैग एंड ड्रॉप करके। किसी भी तरह की आपको यहाँ पे पैसे नहीं पे करने, आपको इसके साथ साथ फ्री डोमेन भी मिलेगी canva की तरफ से, जो कि सब डोमेन होगी canva की। तो चलते हैं चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे देखते हैं किस तरह से ये हम करेंगे। हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पे देखिए हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है वेबसाइट का। और इसके अलावा अगर हम यहाँ से इसको एक्सेस करना चाहें तो सिंपल इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, वेबसाइट यहाँ पे टाइप कर सकते हैं और हमारे पास सेम वही ऑप्शन आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मैं वेबसाइट पे राइट now click कर देता हूँ और मेरे पास डिफरेंट वेबसाइट्स की प्री बिल्ट जो टेम्पलेट्स हैं वो यहाँ पे मेरे पास मौजूद होंगी। इसको लोड हो लेने दें। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारी वेबसाइट्स मेरे पास यहाँ पे मौजूद है। आपको जिस पर्पज़ के लिए बनानी है वो पर्पज़ आप यहाँ पे लिख सकते हैं। Let's suppose मैं अगेन फैशन लिख देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी वेबसाइट जो फैशन के रेलेवेंट टेम्पलेट्स हैं डिज़ाइन हुई हुई हैं उनको आप यूज़ करके उनको एडिट कर सकते हैं according to your need, right. उसके अलावा अगर आपको कोई स्पेसिफिक कलर चाहिए उसके अंदर, let's suppose मैं चाह रहा हूँ कोई येलो कलर वाली टेम्पलेट हो या ग्रीन वाली हो, तो मैं कुछ इस तरह से फ़िल्टर अप्लाई कर सकता हूँ। बट राइट now कोई भी फैशन के अंदर मौजूद नहीं है। फैशन को मैं रिमूव करके फिर अगेन जो है वो ग्रीन कलर चूज़ करता हूँ या कोई भी कलर चूज़ कर लेता हूँ, तो उस तरह की जो वेबसाइट्स हैं मेरे पास शो हो जाएंगी। तो ओके, राइट now कोई भी मौजूद नहीं है। हम क्या करते हैं, कोई और कलर चूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ऑरेंज कलर की जितनी भी वेबसाइट्स जो हैं वो हमारे पास आ चुकी हैं। तो इस तरह से जिस तरह की भी आपको टेम्पलेट चाहिए होगी वो आप यहाँ पे ढूंढ सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं चूज़ कर लेता हूँ कोई भी website, let's suppose business website. तो यहाँ पे हमारे पास, या फोटोग्राफी वेबसाइट, और यहाँ पे देखें ये हमारे पास एक पेज की एक पेज की वेबसाइट है, राइट। आप मल्टी पेज भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको आप एडिट करेंगे, सारी चीज़ें करेंगे। Let's suppose मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एहसान, इस इमेज को रिप्लेस करके मैं अपनी इमेज लगा देता हूँ यहाँ पे, लाइक that, और इसको मैं एडजस्ट कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं जो भी चीज़ें मुझे एडिट करनी है वो मैं एडिट कर सकता हूँ। और इसके बाद सिंपल मुझे यहाँ से इसको पब्लिश करना है। पब्लिश करने के बाद मुझे यहाँ पे मेरा लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे ये देखें फ्री डोमेन मेरे साथ क्लिक हुई और मैं इसको यहाँ पे देखें, यहाँ पे जो चीज़ भी आप लिखेंगे वेबसाइट डिस्क्रिप्शन वो यहाँ पे शो होगी। Let's say मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फोटोग्राफी, राइट। और यहाँ पे मैं अगर कुछ एडिट करना चाहूँ तो वो मैं ऐड कर सकता हूँ। Let's suppose Ahsan Danish photos, जैसे यहाँ पे अपवर्क लिखा हुआ है, यहाँ पे canva लिखा हुआ है, तो इस तरह से आपकी वेबसाइट पे भी यहाँ पे शो होगा। और ये जो आइकन यहाँ पे देखें लगा हुआ है, यहाँ पे अपवर्क आइकन लगा हुआ है, इस तरह से आप अपना आइकन भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे जो है मैं वो आइकन यूज़ कर लेता हूँ।
Let's say मेरे पास ये आइकन मौजूद है तो मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ just for the sake of learning purpose. तो ये अपलोड हो रहा है यहाँ पे, जैसे अपलोड होगा तो इस जगह पे जिस तरह ये है हमारा वो वाला आइकन शो हो जाएगा जो हम शो करवाना चाह रहे हैं। यहाँ पे देखें, अगर मैं इसको पब्लिश करूँ तो यहाँ पे देखें ये मेरी वेबसाइट जो है वो पब्लिश हो रही है और ये मुझे एक लिंक दे देंगे और वो लिंक दुनिया में आप कहीं पे भी उसको यूज़ कर सकते हैं, किसी भी क्लाइंट को शो करवा सकते हैं। आपकी ये एक्चुअल वेबसाइट है। अब let's suppose अगर मैं इसको इनकॉग्निटो विंडो के अंदर ओपन करके दिखाऊं तो ये वेबसाइट आपकी चलेगी उस तरह से। अब मज़ीद इसके अंदर आपने एडिट्स करने हैं, यहाँ पे देखें आपकी वेबसाइट जो है वो ओपन हो चुकी है। मज़ीद अगर आपने इसके ऊपर एडिट्स करने हैं तो आप वापस जाके एडिट डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे और अगेन इसके अंदर जो जो चीज़ें रिप्लेस या ऐड करनी है वो कर सकते हैं। तो ये तो हो गया बेसिक जो है टेम्पलेट को यूज़ करते हुए आप वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप अपनी तरह से बिल्कुल स्क्रैच से वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं। Let's suppose मेरे पास यहाँ पे मौजूद मेरी अपनी वेबसाइट है Ahsan Danish डॉट कॉम। तो अगर मुझे इस तरह की वेबसाइट डिज़ाइन करनी है तो मैं किस तरह से डिज़ाइन करूँगा उसका प्रोसेस मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगा। वीडियो थोड़ी सी लेंथी होगी लेकिन आ, मेरी कोशिश ये है कि मैं आपको तमाम चीज़ें ए टू ज़ी बिल्कुल अच्छे तरीके से गाइड कर दूँ। तो यहाँ पे हमारे पास जो ये वेबसाइट ज़रा ओपन हो तो हमारे पास टॉप की तरफ मेन्यू होगा, यहाँ पे कुछ इस तरह से, यहाँ पे हमारी इमेज होगी, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट होगा और फिर इस तरह से आप डिज़ाइन करते जाएंगे। तो चलें चलते हैं, इसको हम डिज़ाइन करते हैं। सबसे पहले मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे एक एलिमेंट ले लेता हूँ कुछ इस तरह से। इसको मैं थोड़ा सा छोटा करके इस तरह से सेटअप कर लेता हूँ। इसकी जो ओपेसिटी है उसको मैं थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, ठीक है। और इसके ऊपर मुझे लगाना है एक लोगो अपना, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं अपना लोगो सेलेक्ट करके इसको एडजस्ट करके यहाँ पे लोगो एडजस्ट कर देता हूँ, राइट। उसके बाद मुझे यहाँ पे मेन्यू चाहिए, जैसे यहाँ पे ये है होम सर्विसेज अबाउट, तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक पॉपिंस का जो है वो मैं फॉन्ट यूज़ कर लेता हूँ। इसको मैं उठा के यहाँ पे रख देता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ होम। उसके बाद इसी को मैंने कॉपी किया, पेस्ट किया, अगेन कॉपी पेस्ट। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे तीन चीज़ें ही रख दूँगा, कॉन्टैक्ट, अबाउट, राइट। ये तीन जो है मेरे पास आ चुके हैं। अच्छा, इसका साइज़ थोड़ा सा कॉपी एंड पेस्ट और यहाँ पे मैं इसको एडजस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरह से। कॉन्टैक्ट। अब मुझे अपनी वेबसाइट के अंदर टोटल थ्री पेजेस चाहिए जो कि मुझे ये वाले चाहिए। तो सबसे पहले ये मैं होम पेज ये वाला डिज़ाइन कर लेता हूँ। इसके अंदर मैं चाह रहा हूँ कुछ इस तरह से लुक आए। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक हेडिंग लेता हूँ और यहाँ पे जो है मीडियम की, और इसको थोड़ा सा बड़ा करके कुछ इस तरह से यहाँ पे लिख देता हूँ। ओके, यहाँ पे भी मैंने लिख दिया। इसको मैं अगेन कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ इसके ऊपर और इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसका साइज़ जो है वो मैं छोटा कर देता हूँ कुछ इस तरह से और इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मुझे यहाँ पे कुछ टेक्स्ट ऐड करना है इस तरह का, तो मैं अगेन इसको कॉपी पेस्ट और यहाँ पे ये वाला जो मैंने टेक्स्ट कॉपी किया है उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। अच्छा, ये काफ़ी बड़ा हो गया है, इसको मैं क्या कर लेता हूँ, छोटा कर देता हूँ बीस पे, लाइक that. इसको मैं मज़ीद थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ। ओके, अब कुछ लुक निकल के आई हमारी। और यहाँ पे मैं अगेन, अब मुझे ये वाला टेक्स्ट चाहिए तो मैं सिंपल यहाँ पे नॉर्मल पॉपिंस यूज़ करूँगा। आप कोई भी फॉन्ट यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो ये हमारे पास मैंने जल्दी जल्दी में एक बेसिक सा लुक लेके आया हूँ मैं इसके ऊपर, लाइक that. Okay, तो अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप इमेज लगा सकते हैं। तो सिंपल यहाँ पे आप आएंगे, अपनी इमेज अपलोड करेंगे, जो भी आपका एसेट होगा उसको आप इस तरह से अपलोड कर देंगे।
तो यहाँ पे देखें ये हमारा होम पेज रेडी हो चुका है। अब इस होम पेज को मैं क्या करूँगा, सिंपल इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखें अगर मैं मोर पे जाऊँ और इस वाले टेक्स्ट के ऊपर सिंपल ये हमारे पास तीन आइकन्स हैं हमारे पास, राइट। अब मेरे पास होम पेज तो मैंने जल्दी जल्दी में डिज़ाइन किया जिस तरह का भी था, जस्ट आपको दिखाने के लिए इस तरह से एलिमेंट्स को यूज़ करना है। तो ये एक होम पेज तो हमारे पास हो गया, राइट। अब मुझे ये अबाउट और कॉन्टैक्ट डिज़ाइन करना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ऐड न्यू पेज। इसके ऊपर मैं क्या करूँगा, मैं अभी जल्दी से कोई टेम्पलेट यूज़ कर लेता हूँ जस्ट आपको दिखाने के लिए, कॉन्टैक्ट। तो यहाँ पे देखें आ, अच्छा लेआउट्स मौजूद हैं हमारे पास। तो यहाँ पे देखिए इसको मैं इस तरह से यूज़ कर लूँगा। यहाँ पे मैं इमेज लगा दूंगा कोई भी, और तबीयत शॉर्ट हो रही है, यहाँ तक काट दें। ओके, यहाँ पे हमारे पास सेकंड पेज आ चुका है। इस पेज के ऊपर हमने अबाउट लगाना था, लेकिन हम यहाँ पे कॉन्टैक्ट लगा दिया जस्ट आपको समझाने के लिए कि सेकंड पेज किस तरह से काम करेगा। तो हमारे पास यहाँ पे टेम्पलेट्स के अंदर आप जाएंगे और लेआउट्स में जाएंगे तो डिफरेंट लेआउट्स यहाँ पे नज़र आएंगे, ठीक है। तो अभी चले मैं इसको ज़रा डिलीट कर दूँ और इसमें हम अबाउट अस वाला ही लेआउट लगाते हैं। तो मैं अबाउट पे क्लिक करता हूँ। ओके, अबाउट का कोई लेआउट है नहीं, हमें कोई भी लेआउट को अबाउट का लेआउट बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखें इसको मैं सिंपल आ, कुछ इस तरह से यहाँ पे मैं इमेज लगा दूँगा, जो भी इमेज मुझे चाहिए होगी। तो ओके, देखें ये अबाउट वाला सेक्शन हो गया, यहाँ पे हमने होम पेज बनाया था, ये अबाउट वाला सेक्शन हो गया, यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। अब मैं कॉन्टैक्ट वाला सेक्शन जो है वो यहाँ से बना लूँगा। सिंपल अगेन मैं यहाँ पे आऊँगा, टेम्पलेट्स के अंदर लेआउट में आऊँगा और यहाँ पे जो भी मुझे सूटेबल वो चाहिए होगा वो मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। Let's suppose मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ कॉन्टैक्ट डिटेल्स बिलो, ठीक है। और यहाँ पे मैं कोई भी आइकन यूज़ कर सकता हूँ, let's suppose contact वाला, ठीक है, उसको मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ इसकी जगह पे।
कुछ इस तरह से, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे ईमेल वाला यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, कोई और यूज़ कर सकते हो, जैसे एड्रेस वाला या कोई भी आइकन जो भी आपका सूटेबल लगे। राइट now मैं अभी जस्ट आपको आ, सिखाने के लिए कोई भी आइकन यूज़ कर रहा हूँ, तो इस चीज़ को आप ज़रा वो करिएगा। तो यहाँ पे हमारे पास तीन पेजेस की वेबसाइट बन चुकी है। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ चीज़ें हैं जिनको हमें थोड़ी सी चीज़ों को देखना है कि यहाँ पे देखें, ये हमारी एक वेबसाइट है, इसको मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे देखें ऐड नोट का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। इस नोट की जगह पे मैं पेज टाइटल दूंगा, इसको मैं दूंगा होम पेज, राइट। इसको मैं एंटर कर दूंगा। इसी तरह से इस वाले पेज पे आऊँगा और इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नोट पे आके इसको मैं अबाउट का नाम दूंगा, ठीक है, अबाउट। उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे की तरफ आऊँगा इस पेज पे और इसको मैं टाइटल दूंगा कॉन्टैक्ट का, ठीक है। ये मेरे पास हो चुका है। अब मैं देखता हूँ इसका प्रीव्यू करके। तो सिंपल मैंने इस पर प्रीव्यू पे क्लिक किया और यहाँ पे देखें विद नेविगेशन। अब यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे बेसिकली ये वाला नेविगेशन शो हो रहा है हमारे पास, ये देखें कुछ इस तरह से। बट यहाँ पे मैं चाह रहा हूँ कि ये वाला नेविगेशन शो ना हो, बल्कि इस पे क्लिक करने के बाद से ये इस तरह से बिहेव करे। तो मैं इसको अभी के लिए कट कर देता हूँ और यहाँ पे सबसे पहले ये पहला होम पेज सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने होम पेज सिलेक्ट कर लिया। इसका मैं क्या कर लेता हूँ, लिंक कर देता हूँ इसको होम के साथ। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे ये सेकंड पेज है जिसको मैं सिलेक्ट करना चाह रहा हूँ, लेकिन वो मेरे ख्याल से उसका साइज़ जो है वो काफ़ी बड़ा है। इसको मैं थोड़ी देर के लिए साइड पे करके इसको मैं लिंक कर देता हूँ अबाउट वाले पेज पे और इसको मैं लिंक कर देता हूँ कॉन्टैक्ट वाले पेज पे। और उसके बाद सिंपल मैं इसको एडजस्ट कर देता हूँ उन्हीं की पोजीशन पे। तो अब ये प्रॉपर लिंक हो चुके हैं। अब मैं इसको अगर प्रीव्यू करूँ और यहाँ पे मैं लिखूँगा विदाउट नेविगेशन, अब वो ऊपर वाला नेविगेशन जो है वो ख़त्म हो चुका होगा और यहाँ पे देखें ये वाले जो नेविगेशन है वो काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे देखें अगर मैं इस अबाउट पे क्लिक करता हूँ तो अबाउट वाला नेविगेशन खुलेगा, कॉन्टैक्ट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखें कॉन्टैक्ट वाला नेविगेशन खुल गया, ठीक है। अगर मैं इसको पब्लिश कर दूँ अब वेबसाइट को, सिंपल इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं जो भी सेटिंग्स जो कि मैंने पहले आपको बताई हैं वो सेटिंग्स आप यहाँ पे कर सकते हैं विद नेविगेशन, ठीक है। इसको आप विदाउट नेविगेशन रख लीजिए क्योंकि ये आपने नेविगेशन खुद से डिज़ाइन किया। अगर आप खुद से डिज़ाइन नहीं करना चाहते तो विदाउट नेविगेशन कर सकते हैं। मेक श्योर कि आप रिसाइज ऑन मोबाइल पे क्लिक कर दें ताकि आपकी वेबसाइट मोबाइल पे भी रिस्पॉन्सिव नज़र आए, ठीक है। और ये आपकी वेबसाइट का यू आर एल होगा, ठीक है। अगर आप इसको चेंज करना चाह रहे हैं तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको कंटिन्यू कर देंगे और यहाँ से आप इसको पब्लिश कर देंगे तो आपकी वेबसाइट अगेन पब्लिश हो जाएगी।
और अब ये यू आर एल आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं और किसी भी तरह से इसको यूज़ करते हुए अपना पोर्टफोलियो, अपना वर्क, अपने ब्लॉग्स यहाँ पे शो करवा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी वेबसाइट का यू आर एल है और इसको अब इवन आप भी खोल लेना चाहें तो ये आपके पास भी इसी तरह से वर्क करेगी। ये यू आर एल अगर आप अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे तो इस तरह से आपको ये वेबसाइट शो होगी। तो ये मैंने एक आ, मानता हूँ अनप्रोफेशनल सी वेबसाइट क्रिएट की है just for the sake of कि मैं आपको सिखा पाऊँ। इस तरह से आप एक अच्छी और प्रोफेशनल वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं इसको यूज़ करते हुए। तो I hope आपको समझ आई होगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन है नीचे कमेंट कर सकते हैं, ज़रूर डेफिनेटली मैं आपको रिप्लाई करूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। तो canva के अंदर हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं और एज़ मैंने प्रॉमिस किया था कि आप लोगों को एंड के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस canva को यूज़ करते हुए आप किस तरह से इनकम कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं ऑनलाइन। तो इसके लिए हम चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और वहाँ पे देखते हैं कि हमने कौन कौन से मेथड मैंने बेसिक से कंपाइल किए हैं जो कि बहुत ज़्यादा बेसिक है और इजीली आप उनको यूज़ करते हुए अपनी सर्विसेज सेल कर सकते हैं मार्केट में। हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे कुछ तरीके हैं कि आप पिक्चर्स का बैकग्राउंड रिमूव करके बेच सकते हैं, उसकी सर्विसेज दे सकते हैं, थंबनेल बनाने की किसी भी तरह का थंबनेल बना के दे सकते हैं, logo, poster, flyer, brochure, website तक डिज़ाइन करके दे सकते हैं आप अपने क्लाइंट्स को। तो सबसे पहले मार्केट प्लेस हमारे पास यहाँ पे फाइवर है जो कि बहुत ही बेसिक मार्केट प्लेस है और बिगनर्स के लिए हाईली रिकमेंडेड है। यहाँ पे आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपने अकाउंट क्रिएट करना है। तो यहाँ पे देखिए अगर मैं रिमूव बैकग्राउंड लिखूँ तो बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बैकग्राउंड रिमूवल की सर्विस दे रहे हैं, इमेज से बैकग्राउंड रिमूव। यहाँ पे देखिए ये जैसे ये मैंने आपको करके दिखाया था इस वाली वेबसाइट थे रिमूव डॉट बी जी, ठीक है। जस्ट आपको यहाँ पे पिक्चर अपलोड करनी है और, और उस पिक्चर का जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा, जैसे ये वाली, ठीक है। तो इस तरह से आप भी पिक्चर्स का बैकग्राउंड रिमूव करके कर, करने की सर्विस दे सकते हैं, ठीक है, लाइक that. उसके साथ साथ यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप अपने थंबनेल्स बना के भेज सकते हैं। जैसे लोग यहाँ पे यूट्यूब के थंबनेल बनाने की सर्विस दे रहे हैं तो आप भी उसी तरह से यहाँ पे सर्विस दे सकते हैं यूट्यूब के थंबनेल बनाने की। यहाँ पे देखें डिफरेंट थंबनेल्स, तो मैंने आपको सिखाया किस तरह से आप थंबनेल बना के दे सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, सीवी डिज़ाइन करने की सर्विस दे सकते हैं। तो सिंपल आपने यहाँ पे आ, लिखा और यहाँ पे देखिए बहुत सारे लोग सीवी डिज़ाइन करने की सर्विस दे रहे हैं। तो मैंने आपको ये भी सिखा चुका हूँ कि किस तरह से आप एक सीवी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो प्लेलिस्ट जाके चेक करें चैनल के अंदर, आपको तमाम चीज़ें मिल जाएंगी, राइट। तो इसी तरह से आप लोगो डिज़ाइन करके देना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगो डिज़ाइन करने की सर्विसेज भी देख सकते हैं कि लोग ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहे हैं और आपको पता है किस तरह से canva को यूज़ करते हुए आप लोगो डिज़ाइन करोगे, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप यहाँ पे अच्छे प्राइसेस के अंदर सेल कर सकते हैं। ये एक मार्केट प्लेस है। इसके अलावा अगर आप फेसबुक पे भी चले जाएं, let's suppose मैं आपको दिखाऊं फेसबुक पे, तो बहुत सारे लोगों की डिमांड है कि वो चाहते हैं उनके लिए कोई थंबनेल डिज़ाइन कर दे, उनके लिए कोई सीवी डिज़ाइन कर दे, बिजनेस कार्ड डिज़ाइन कर दे, लोगो डिज़ाइन कर दे। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे डेली बेसिस पे वो करना चाह रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, फेसबुक पे आएँ और यहाँ पे सिंपल आप आके लिख दें let's say thumbnail YouTube. तो आप जैसे इसको सर्च करेंगे, ठीक है, यहाँ पे मेरे स्पेलिंग गलत हो गए थे थोड़े से, और जैसे मैंने इसको सर्च किया और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे पोस्ट पे, तो यहाँ पे देखिए कितने सारे लोगों ने कहा हुआ है we need thumbnail maker for YouTube come inbox. अब यहाँ पे देखें इस भाई को एक थंबनेल डिज़ाइनर चाहिए, तो आप यहाँ पे कमेंट करके ये जॉब ले सकते हैं। ठीक इसी तरह से यहाँ पे देखें need YouTube thumbnail maker for vlog channel, send me samples. ठीक है, यहाँ पे देखें कितने सारे लोगों को ये वाली सर्विसेज चाहिए। ठीक है, तो आप इस तरह से लोगों को ढूंढ के उनको वो सर्विसेज ऑफ़र कर सकते हैं अपनी। और आपने काफ़ी कुछ सीखा है canva के अंदर, किस किस तरह से आप एलिमेंट्स को यूज़ करेंगे, किस तरह से टेम्पलेट्स को यूज़ करेंगे और एट the end वो चीज़ प्रोवाइड करेंगे। क्लाइंट को इस बात से कोई लेना देना नहीं होता ज़्यादातर कि आपने वो canva से you design किया है या फोटोशॉप या इलस्ट्रेटर से, उसे एट the end उसकी रिक्वायरमेंट्स मीट होनी चाहिए, उसको जिस तरह का डिज़ाइन चाहिए उस तरह का डिज़ाइन आप उसे प्रोवाइड करें। नो मैटर आप canva से डिज़ाइन करके दें, फोटोशॉप से डिज़ाइन करके दें, इलस्ट्रेटर से, टोटली डिपेंड अपॉन you. तो I hope आपको समझ आई होगी कि canva को यूज़ करते हुए किस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एक अच्छी सर्विसेज दे सकते हैं ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस के ऊपर और अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो I hope इस पूरे कोर्स के अंदर मैंने सारी चीज़ें आपको बहुत ही डिटेल के साथ एक्सप्लेन की हैं। फिर भी कोई किसी किस्म का क्वेश्चन है, कोई भी प्रॉब्लम है, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपको रिस्पॉन्स करूँगा। इसके अलावा नेक्स्ट कोर्स आप किस चीज़ के ऊपर चाह रहे हैं वो मुझे ज़रूर बताएं नीचे कमेंट के अंदर, ताकि उस तरह का जो है वो मैं कोर्स आप लोगों के लिए डिज़ाइन करूँ। ऑल्सो जो लोग कमेंट करेंगे आ, उनको मैं canva प्रो भी दूंगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी कोर्स के अंदर। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले जितने भी कोर्सेज, जितने भी वीडियोस इन्फॉर्मेटिव वो आप तक टाइमली पहुंचते रहें। Till then keep learning, keep exploring. अल्लाह हाफ़िज़।